महिलाएँ पतियों को ट्रैप करने के लिए, परेशान करने के लिए, अपनी मनमानी मनवाने के लिए फर्जी मुकदमे लगाती है और कुछ भी लिख देती है। उनको ये लगता है कि अदालत में वो झूठ बोलेंगी और झूठ बोल के वो फायदा ले सकती है। तो आज हम इसी के संबंध में आज हम बात करेंगे। नमस्ते भाइयों, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आपका दोस्त advocate Braham Datt, district and session court Agra से। आज हम बात करेंगे कि पत्नी की जो हेकड़ी है ना, वो कैसे निकाली जाए। आपने देखा कि महिलाएं पतियों को ट्रैप करने के लिए, परेशान करने के लिए, अपनी मनमानी मनवाने के लिए फर्जी मुकदमे लगाती है और कुछ भी लिख देती है। उनको ये लगता है कि अदालत में वो झूठ बोलेंगी और झूठ बोल के वो फायदा ले सकती है। तो आज हम इसी के संबंध में आज हम बात करेंगे और आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप इनकी हेकड़ी निकाल सकते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखें और आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर जरूर करें, ताकि कि हमारा जो उद्देश्य है वो ये है कि जो हमारी जानकारियां जो है वो लोगों तक पहुंचे। जिन लोगों के केस चल रहे हैं या चलने वाले हैं और लोग परेशान हैं, उनको कोई समाधान नहीं मिल रहा है, तो ऐसे लोगों को बचाना है, परिवारों को बचाना है, ताकि कि जो फर्जी मुकदमों की जो पेशबंदी है, इससे जो महिलाएं हैं जो सोचती हैं कि पति उनके बाप की बपौती है, उनकी अकल को ना सही ठिकाने लाया जा सके। जिन महिलाओं के साथ में वास्तविक में गलत हुआ है उनके साथ में मेरी संवेदनाएं हैं, और अगर ऐसा लगता है किसी महिला को कि उसके साथ में गलत हुआ है और जेन्युइन उसके पास में अगर एविडेंस है, क्योंकि जिस तरीके से वो अदालत में जाके झूठ बोल के सारी चीजें फायदा लेना चाहती है, इस तरीके से ना तो अदालत में फायदा मिलने वाला है और ना ही हमारे पास रोने धोने से फायदा मिलने वाला है। मेरा जो पूरा इंटेंशन है वो पुरुषों की तरफ है और मैं पुरुषों के लिए हमेशा लड़ाई लड़ता आया हूँ और पिछले तेरह साल से मैं पुरुषों को न्याय दिलाने के लिए, उनके परिवार वालों को न्याय दिलाने के लिए, और पुरुषों में जरूरी नहीं है, पुरुषों में आपका भाई भी हो सकता है, आपका पिता भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। अगर आपके पिता के साथ, अगर आपके भाई के साथ अगर इस तरीके की कोई घटना हो रही है तो हम आपका जरूर साथ करेंगे, जरूर साथ देंगे और जाहिर सी बात है आपके भाई की, आपके पिता की हम जरूर मदद करेंगे। तो इसको गलत वे में ना लें। और आज हम बात करने वाले हैं कि जो भरण पोषण जो राशि है जो अदा कर दी जाती है उसके संबंध में कि किस तरीके से हमें भरण पोषण से बचना है।
जैसा कि मैंने अपना एक पिछला एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कहा था कि एक्सपार्टी ऑर्डर जो है वो एक्सपार्टी ऑर्डर का मतलब ये है कि सिर्फ एक तरफा सुना गया है, यानी कि जो प्रार्थना पत्र दिया है आपकी पत्नी ने, जो प्रे की है कि सर हमें बीस हजार या दस हजार हमें Maintanance दिलाया जाए, और कोर्ट ने अगर एक्सपार्टी ऑर्डर अगर किया है तो कोर्ट जो है ना वो अपना विवेक नहीं लगा सकती उसमें, ये डिसाइड नहीं कर सकती। अगर आपकी पत्नी ने अगर दस हजार रुपये Maintanance मांगा है और कोर्ट उसमें विवेक लगा के कह रही है कि नहीं पाँच हजार दे दिया जाए, तो वो एक्सपार्टी आदेश करते समय विवेक नहीं लगा सकती। हाँ, अगर ये केस अगर आपका मेरिट पे अगर डिसाइड हो रहा है, दोनों पक्षों को सुनने के बाद अगर डिसाइड हो रहा है, तो जुडिशियल माइंड लगाया जा सकता है। उसमें कहा जा सकता है चलो ठीक है, दोनों को देखते हुए, दोनों की स्थिति को देखते हुए एक निष्कर्ष निकाला जा रहा है कि भाई जहाँ दस हजार की डिमांड की जा रही थी दावे में, वहां पे हम चलो तीन हजार या दो हजार रुपए का Maintanance कर दे रहे हैं। तो जुडिशियल माइंड वहीं लगाया जा सकता है जहां मेरिट पे चीजें डिसाइड हो रही हो। लेकिन जहां एक्सपार्टी अगर डिसाइड हो रही है तो वहां पे सिर्फ वो जो दावा पेश किया गया उसमें जो प्रे करी गई है उसी हिसाब से Maintanance होना चाहिए। अगर आपके केस में अगर एक्सपार्टी आदेश हुआ है Maintanance crpc 125 में और उसमें मनमर्जी से अगर जज ने अगर अमाउंट आपके खिलाफ अगर बांध दिया है तो ये एक बहुत बड़ा टेक्निकल फॉल्ट है, इसको आप चैलेंज कर सकते हैं। अगर ऐसा अगर आपके साथ हुआ है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दूसरी चीज, मैंने एक पिछली बार एक वीडियो बनाया था, मैंने वीडियो बनाया था इसलिए कि कुछ महिलाएं जो होती है ना वो भरण पोषण का जो प्रार्थना पत्र 125 crpc के तहत में जो अभी वर्तमान में 144 बी एन डबल एस है, उसमें प्रार्थना पत्र की दिनांक से Maintanance मांगती है। तो आदेश होते होते दो साल लग गए, चार साल लग गए, पांच साल लग गए, जो भी लग गए। लेकिन कोर्ट क्या करती है, कोर्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन से अगर कर देती तो जो पीछे का जो अमाउंट है वो काफी इकट्ठा हो जाता है और उस पर एरिया लगा के कोर्ट वसूली करवाती है। तो ये क्या करती है, जैसे ही दो साल बाद या चार साल बाद अगर 125 crpc का अगर मामला अगर डिसाइड हो गया और भरण पोषण हो गया तो डेट ऑफ एप्लीकेशन से अगर हुआ है तो ये बहुत बड़ा एक अमाउंट बन जाता है। तो पत्नी क्या करती है कि उसको इकट्ठा करती रहती है, इकट्ठा करती रहती है, यानी कि पिछला वाला तो हो ही गया है, जो मुकदमा चला है अब तक वो तो ड्यूरेशन है ही है Maintanance का, लेकिन जो आगे जो आने वाला है ना उसमें भी वो इकट्ठा करती है, थोड़ा सा डिले करके एग्जीक्यूशन का एप्लीकेशन मूव करती है ताकि इसे एक बड़ा अमाउंट बन जाए और पति को वो अमाउंट चुकाने में काफी दिक्कतें आए। तो अगर ऐसी कंडीशन अगर आपके सामने आती है तो आपको कैसे बचना है और कैसे उसको अकल ठिकाने उसकी लगानी है, तो मैं सबसे पहले बता दूं कि crpc 125 जो है ना वो भरण पोषण है, खाना, कपड़ा, दवाइयाँ, खर्चे के लिए। वो कोई ऐसी वसूली नहीं है कि किसी की राजस्व की कोई वसूली हो कि भैया ठीक है आपसे अगर हमारा बकाया है तो, या आपसे हमने पैसा उधार लिया है और आपसे बकाया है, मैं भी आज आपको वापस करना, वो हम वसूल ले रहे हैं। ये जो Maintanance है वो सिर्फ ग्यारह महीने तक ही लागू होता है, ये ग्यारह महीने तक ही ये वसूल किया जा सकता है। पीछे का जो है उससे कोई मतलब नहीं है। एरियर क्या होता है, Maintanance क्या होता है? Maintanance खाना, खर्चा, खुराक। अगर इसी चीज का अगर वो बोलती है कि Maintanance अगर दो साल का हमारा ड्यू है या चार साल का ड्यू है, तो उससे हम पूछ सकते हैं एक सौ पैंसठ एविडेंस एक्ट के तहत में न्यायालय के मार्फत कि अब तक इसने भरण पोषण कैसे दिया, इसमें भरण पोषण अपना कैसे किया, कैसे इसने अदालत के केस की पैरवी की, इन सारी चीजों को लेके हम पूछ सकते हैं। तो इसी के लिए हमने कोर्ट फीस अधिनियम धारा सात पढ़ी, उसमें हमने देखा कि आखिर में क्या है। तो लोगों ने उस पर क्वेश्चन उठाए कि भैया कोर्ट फीस तो जमा कर दी जाती। देखिए कोर्ट फीस जो है ना, जो न्याय शुल्क है, वो न्याय शुल्क मालूम क्या है कि जो हम शुल्क अदा करते हैं एक टिकट के रूप में, पांच रुपए, दस रुपए, पचास रुपए, जो भी स्पेसिफाई किया गया है वो हम अदा करते हैं। लेकिन जो हम अमाउंट क्लेम कर रहे हैं ना, उस पे जो हम अमाउंट क्लेम कर रहे हैं उस पे स्टाम्प होना बहुत जरूरी है। उसकी जो कोर्ट फीस होती है ना वो डिपेंड करती है। तो जैसे सपोज आपकी पत्नी का Maintanance हो गया डेट ऑफ एप्लीकेशन से और चार लाख रुपए हो गया या दस लाख रुपए हो गया, पांच लाख रुपए इकट्ठा हो गया, और उसने जाके एक सौ पच्चीस तीन का अगर एप्लीकेशन अगर मूव कर दिया और आपके पास में सम्मन के लिए आदेश आया, सम्मन आपको मिला नहीं, तो आपको ये सब सारी चीजें देखनी पड़ेगी कि टेक्निकलिटी कहाँ पे फॉल्ट की जा रही है और कहाँ पे आपके साथ में फ्रॉड किया जा रहा है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, कोर्ट फीस अधिनियम धारा सात के तहत में ना आपको एप्लीकेशन मूव करनी है और जितना अमाउंट उसने क्लेम किया है, देखिए जब भी हम कोई अदालत में चाहे सिविल मामला हो तो सिविल मामले में हम लोग क्या करते हैं कि कोर्ट फीस तो हम लोग लगाते ही लगाते हैं जो कि टिकट के रूप में जो लगाई जाती है, लेकिन जो अमाउंट जो क्लेम किया जाता है वो अमाउंट पर हमें स्टाम्प देना होता है, उसकी फीस देनी होती है। तो यहाँ पे कोर्ट फीस अधिनियम के तहत में क्या है कि जैसे सपोज आपका दस लाख रुपए अगर उसने अगर रिकवरी एग्जीक्यूशन के लिए अगर फाइल किया है तो उसकी जिम्मेदारी बनती है कि दस लाख का यानी टेन परसेंट एक लाख रुपए का उसको स्टाम्प वहां पे जमा करना पड़ेगा, वो भी एक साल के लिए वैलिड है। आप समझ के मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, अगर उसने दस साल का, पांच साल का, चार साल का अगर इकट्ठा कर लिया है और उसने एग्जीक्यूशन फाइल कर दिया, तो उस टोटल अमाउंट पे एक साल के लिए दस परसेंट, अगर चार साल का है तो आप सोचिए कितना हो सकता है। ये उसकी मिस्टेक है, ये उसको जमा करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से इसकी अकल ठिकाने लगाई जा सकती है। और अब बात आती है सिविल मैटर की बात, तो FamilyCourt एक्ट जो है सेक्शन टेन के तहत में ये सिविल प्रक्रिया है, जो धन की वसूली है वो सिविल प्रक्रिया है, ये क्रिमिनल नहीं है। प्रोसीडिंग इसकी क्रिमिनल है क्योंकि तुरंत न्याय देना होता है। और दूसरी चीज यह कि डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के बारे में मैंने बताया कि डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में अगर आपसे <clears throat> अगर रिलीफ मांगे जाते हैं न्यायालय के द्वारा कि भैया घर में एंट्री दी जाए, साझी गृहस्थी में हक दिया जाए, रहने का अधिकार दिया जाए, क्षतिपूर्ति दी जाए, मासिक खर्चा दिया जाए, तो यही चीजें आप काउंटर ब्लास्ट पे जो चीजें उसने रिलीफ मांगी, जैसे उसने घर में रहने का अधिकार मांगा है, तो आपसे घर, आप, आपकी माँ, आपकी बहन, आपकी भाभी, आपका कोई भी घर की जो कोई भी महिला है ना, उस घर से बाहर जाने के लिए रिलीफ, मतलब जस्ट एक दूसरे के उल्टा करना है, है ना। अगर आपकी पत्नी ने अगर गलत तरीके से अगर न्यायालय में कोई दावा डाला है तो आप क्रिमिनल केस भी आप फाइल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप क्रिमिनल केस फाइल नहीं कर सकते। बेईमानी की नीयत से अगर दावा पेश किया जा रहा है न्यायालय में, तथ्य झूठे दिए जा रहे हैं, झूठा एफिडेविट दिया जा रहा है, तो आप आईपीसी के सेक्शन यानी जो बीएनएस के जो सेक्शन है ना, इनके तहत में आप केस फाइल कर सकते हैं। दूसरी बात मैंने बताई थी कि चार सौ अट्ठानवे ए में अगर पुलिस कंप्लेंट अगर धारा तीन बटे चार में लिखाई जाती है और चार्जशीट में अगर पुलिस ये कह देती है कि नहीं सारे आरोप सत्य पाए गए, धारा तीन बटे चार पे संज्ञान ले लिया जाता है, तो आपको क्या करना है, तीन सौ उन्नीस की एप्लीकेशन मूव करके आपको लड़की के पक्ष वालों को, यानी लड़की जो है, यानी कि पत्नी जो है आपकी, उसके परिवार वालों को आप तलब करवा सकते हैं, उनके वारंट जारी करा सकते हैं। ट्रायल दोनों का सामने चलेगा, साथ में चलेगा, तो गले की हड्डी है ना निगली जा रही है ना उगली जा रही है। और अगर ये लोग सोचते हैं कि दहेज देने का आरोपी बना दिया गया है तो दहेज लेने के भी आरोप होते हैं, लेकिन हमें इसकी जो ड्राफ्टिंग है ना बहुत तरीके से करनी चाहिए, अपना भी बचाव करके चलना चाहिए। बेसिकली जो मैंने अब तक चीजें बताई है, इसको जब तक आप समझ ना लें, पूरी तरीके से पढ़ ना लें, अपने काउंसलर से एडवाइज ना ले लें, तब तक इसको अप्लाई ना करें। अगर आपको लगता है, क्योंकि जिस तरीके से हम काम करते हैं ना उस तरीके से शायद कोई करना, क्योंकि मेरा सोचना अलग। बस मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इसकी जो ड्राफ्टिंग है, सारा खेल ड्राफ्टिंग का है। अगर आपकी ड्राफ्टिंग सही है, आपकी प्रेजेंटेशन सही है, तो आप फायदा ले सकते हैं। अदरवाइज आपके लिए थोड़ा सा समझना कठिनाई रहेगा, क्योंकि इसके लिए बहुत अध्ययन भी करना पड़ेगा आपको। जैसा कि मैंने अपने वीडियो में बताया है, वीडियो में आप अंत तक वीडियो देखेंगे तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। ड्राफ्टिंग जो होता है ना, हर मुकदमे का एक सार होता है। जितनी अच्छी आपकी ड्राफ्टिंग होगी, चाहे वो एक सिंपल ही एप्लीकेशन क्यों ना हो, उतना ही अच्छा आपका केस होगा। तो अगर आपको ऐसी कोई सहायता की आवश्यकता है, आपको लगता है, देखो मैं पैसे लेता हूँ और जिस हिसाब से काम होता है उस हिसाब से मैं पैसे लेता हूँ, हमारे पास फ्री का कोई काम नहीं है। फ्री कर करके ना बुढ़ापा आ गया, बाल दाढ़ी के सफेद हो गए, फ्री तो हम अब कुछ कर नहीं सकते।
हम पैसे लेते हैं, अगर आपको मेरी सहायता की आवश्यकता है तो आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। अदरवाइज आप लोग वीडियो पूरा देखो और आप लोग सक्षम बनो। मैं तो कह रहा हूँ कि मेरे जैसे किसी व्यक्ति को आपकी जरूरत ना पड़े, तो आप लोग अपना काम स्वयं भी करो, और लेकिन तरीके से करना है, kanooni tarika से करना है, कानून के दायरे में करना है। और आपको लगता है कि हम आपके किसी काम आ सकते हैं तो आप लोग हमारे इसी नंबर पे आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं और कोशिश करेंगे कि आपके लिए ड्राफ्टिंग की जाए, आपको समझाया जाए, आपको बताया जाए। धन्यवाद।